तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है सैटरडे की इस वीडियो के अंदर। आज है सैटरडे मॉर्निंग, वीकेंड्स का टाइम यहाँ पे आ चुका है। क्या हाल चल रहे हैं मार्केट के, क्या हाल चल रहे हैं bitcoin के और क्या अपडेट्स आ रही हैं मार्केट के अंदर, वो सभी अपडेट कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अगर आप इस मॉर्निंग bitcoin को देखेंगे, bitcoin ने यहाँ पे जो हाई लगाए हैं, आज जो हाई लगाए हैं bitcoin ने, वो 29,800 डॉलर के लगाए हैं। और यहीं से हम गिरे थे, अगर आपको याद हो, हम 29,900 डॉलर से ही गिरे थे, ठीक है। आप देखो बार बार bitcoin यहाँ से गिरा है। फर्स्ट टाइम नीचे आए, सेकंड टाइम नीचे आए और ये थर्ड टाइम फिर से तैयारी कर रहा है bitcoin. तो जैसा मैंने डिस्कस किया था कि थर्टी थाउजेंड डॉलर को हिट करना और वहाँ पे होल्ड करना, तीस हज़ार पे टिकना, क्योंकि तीस हज़ार पे आप देखो यहाँ पे लेवल गए, सीधा नीचे आए, यहाँ भी तीस हज़ार पे जाने वाले थे, सीधा नीचे आए, और यहाँ भी तीस हज़ार को छूने वाले थे। तो क्या हो रहा है, अब यहाँ भी लेवल नीचे आना शुरू हो रहे हैं। तो अगर तीस हज़ार के लेवल हिट नहीं कर पाता bitcoin, ठीक है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक ट्रैप भी हो सकता है, तीस हज़ार को हिट करना, होल्ड करना, तभी आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगर तीस हज़ार से ऐसे ही गिरते रहे, जिस तरह से रिजेक्शन मिलता है, पच्चीस हज़ार से जैसे रिजेक्शन मिल रहे थे, पच्चीस हज़ार पे टिक नहीं पा रहा था, तो कहाँ जाके गिरे थे, नाइनटीन थाउजेंड डॉलर पे जाके गिरे थे। तो आने वाले टाइम में टेन मई को सीपीआई डेटा भी आने वाला है, ठीक है। ऐसे में उम्मीद है कि सीपीआई डेटा से पहले bitcoin मार्केट कुछ ना कुछ बड़ा गेम कर सकता है। तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखें, बार बार यहाँ से रिजेक्शन मिलना वो चीज़ ठीक नहीं है, ठीक है। और हो भी सकता है कि इस बार bitcoin are या पार वाला गेम कर दे, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। बाकी जो सिनेरियोज रहेंगे bitcoin को लेके, बाकी जो अपडेट रहेंगे वो अपने Telegram Channel पे शेयर करेंगे। अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। अभी जो लेवल है twenty nine thousand three hundred and forty के लेवल पे bitcoin चल रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे पेपे कॉइन के बारे में। कल रात साढ़े ग्यारह बजे, ठीक साढ़े ग्यारह बजे पेपे आ गया Binance के ऊपर। जी हाँ, पेपे के अगर आप प्राइस देखेंगे इस टाइम पे पाँच ज़ीरो के साथ टू नाइन्टी वन के लेवल पे आ चुका है। जैसा हमने डिस्कस किया था कि प्राइस हो सकता है शुरुआत में डंप देखने को मिले, और वो थोड़ा बहुत डंप आप देखोगे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर लेवल आप, आप देखोगे तीन सौ के अराउंड चल रहे थे, तीन सौ थ्री एट्टी के अराउंड पाँच जीरो के साथ। अभी ये आ चुका है टू नाइन्टी वन के ऊपर, फोर्टी सेवन परसेंट अभी भी ग्रीन में है।
लेकिन अब लिस्टिंग हुई है तो भैया लिस्टिंग का बेनिफिट भी मिलेगा। अभी तो फ़िलहाल नहीं मिल रहा है स्टार्टिंग में, लेकिन अगर डिप आता है, करेक्शन दिखता है और अच्छा, तो आप एंट्री बना सकते हैं। छोटा सा अमाउंट डालिएगा बिल्कुल, ठीक है। पेपे फिर से पंप कर सकता है। और पेपे को लेके कुछ ऐसा हो रहा है मार्केट के अंदर, बहुत बड़ा कुछ हो रहा है, वो भी डिस्कस करेंगे आपके साथ। इसके अलावा फ्लोकी इनू भी Binance पे लॉन्च हो चुका है। अब shiba inu के साथ साथ एक मीम क्रिप्टो ऐसी और आ चुकी है जो 2021 में आई, और अब shiba inu के साथ साथ फ्लोकी इनू भी Binance पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। 0.4 टाइम 0.42 के लेवल चल रहे हैं और ये भी थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ है। अगर आप देखेंगे हाई की मैं अगर बात कर लूँ यहाँ पे, ऑलरेडी हाई तो 54 तक गया है, लेकिन 52, 50 के ऊपर चल रहा था, अभी 42 पे आ चुके हैं सीरीज़ में अगर हम बात करें तो यहाँ तक लेवल आ चुके हैं। तो अगर फ्लॉकी में भी करेक्शन दिखता है तो एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। रिसर्च कीजिए, वो बहुत ज़रूरी है। और ये दोनों ही कॉइन्स डिप ज़रूर आ रहा है, लेकिन बाद में पंप कर सकते हैं। तो अभी हम आ गए कॉइन मार्केट कैप के ऊपर। 1.21 ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप है इस टाइम पे क्रिप्टो का, और 1% ग्लोबली मार्केट ऊपर है लास्ट 24 आवर के अंदर। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे कुछ ऐसा हुआ है, आप देख रहे हो पेपे और Binance, फ्लॉकी इनू Binance पे लॉन्च हो चुके हैं। अगर हम बात करते हैं रैंक्स की, तो shiba inu एक ऐसी क्रिप्टो है जो मीम कॉइन भी समझते हैं बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग नहीं समझते, लेकिन ये सबसे सेकंड नंबर पे है डॉज कॉइन के बाद, 15 नंबर पे है ना। डॉज कॉइन की अगर बात करूं तो वो टॉप 10 में बना हुआ है क्योंकि इलॉन मस्क साथ हैं डॉज कॉइन के। लेकिन एक नया मीम कॉइन आता है और नया मीम कॉइन आते ही ऐसी धमाल मचाता है और आते ही बड़े बड़े रिकॉर्ड हिट कर देता है। Binance पे लिस्ट हो जाता है, बहुत सारे बहुत सारे कॉइन्स Binance की Binance पे लिस्ट होने के लिए लाइन में लगे हुए हैं, है ना। लेकिन पेपे आता है 15-20 दिन का, ठीक है, और बोलता है सब साइड हो जाओ, मैं लिस्ट होऊंगा, और लिस्ट हो भी जाता है। और 44 पे इसकी रैंक भी आ जाती है। जी हाँ, टॉप 50 की क्रिप्टो बन चुकी है पेपे। क्यों बन चुकी है भैया? क्योंकि पेपे का जो मार्केट कैप है वो 1.3 बिलियन डॉलर, 1.6 आई थिंक पहुंच गया था। अभी 1.1 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप है। पिछले 7 दिन में 700% पंप हो चुका है। तो ये पावर है पेपे की, और पेपे ने अपनी पावर दिखाई आती। Binance लिस्टिंग भी हो गई, बिलियन डॉलर की मार्केट कैप भी हो गई और रैंक भी 44 आ गई।
ये डेफिनेटली पेपे ने रिकॉर्ड बनाया, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो भी Binance की तरफ से है। We are making paying with crypto even more accessible. तो Binance एडॉप्शन में यहाँ पे कोई कमी नहीं छोड़ रहा क्रिप्टो की। क्रिप्टो को ज़्यादा से ज़्यादा डेली यूज़ किया जा सके, क्रिप्टो से पेमेंट हो सके, है ना। और Binance Pay new plugin with WooCommerce allow over 40% of the world website to accept more than 70 cryptocurrencies as payments. तो आप देखो वू कॉमर्स के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप हुई है एक, और अलाउ किया है over 40% of the world website, है ना, 40% ऑफ द वर्ल्ड वेबसाइट अब एक्सेप्ट कर सकेंगी 70 से ज़्यादा cryptocurrencies की पेमेंट्स। ये एडॉप्शन वाले गेम Binance की तरफ से हो रहे हैं और Binance नंबर वन एक्सचेंज है, नो डाउट बहुत इंपॉर्टेंट रोल क्रिप्टो के एडॉप्शन को लेके Binance का यहाँ पे काफ़ी टाइम से हम देख रहे हैं और दिखना भी चाहिए। नेक्स्ट अपडेट है बेबी डॉज कॉइन की तरफ से। बेबी डॉज कॉइन की स्वैप पे नए नए कॉइन्स आते जा रहे हैं, पार्टनरशिप्स होती जा रही हैं। Excited to announce a new sponsored farm listing and trading is live for Pepe, है ना। ये वो वाला पेपे नहीं है, अगर आप देखेंगे पेपे कॉइन बीएससी। तो बेबी डॉज कॉइन के साथ अब यहाँ पे हाथ मिलाया है पेपे कॉइन पीपीसी ने। और इसके साथ साथ यहाँ पे अब जल्दी ही फ्लॉकी इनू लिस्ट हुआ है Binance के ऊपर, ठीक है, क्योंकि बेबी डॉज कॉइन भी फ्लॉकी इनू के साथ साथ चलता है, चलता आया है फरवरी मंथ से। और no doubt baby Dogecoin में भी बहुत पोटेंशियल है, ठीक है। सप्लाई बहुत ज़्यादा है, वो फ्लॉकी इनू की भी है, लेकिन बेबी डॉज कॉइन का भी आज ही हम जो है अनाउंसमेंट कर रहे हैं, ठीक है। हम <laughs> Binance के ओनर नहीं है, लेकिन भैया बेबी डॉज कॉइन जल, जल्दी Binance के ऊपर लिस्ट हो सकता है, इसमें कोई डाउट मत रखिएगा। जब फ्लॉकी इनू और पेपे आ चुके हैं तो भैया बेबी डॉज कॉइन में ज़्यादा देर नहीं है, ठीक है, आएगा और ज़रूर आएगा, उसके लिए आप तैयार रहो। बेबी डॉज कॉइन भी जल्दी आपको Binance पे दिखेगा। तो जिस तरह से मीम कॉइन की हवा चल रही है, मीम कॉइन का क्रेज चल रहा है, तो सी डी फाइव फंड ये भी एक क्रिप्टो है, मार्केट के अंदर एक प्रोजेक्ट है। अब ये क्या कर रहे हैं, okay let's make this happen, we will be launching the meme coin on the twelfth of May. मतलब एक मीम कॉइन ये भी लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। एक मीम कॉइन का ऐसा क्रेज चल रहा है, ऐसी वेव चल रही है, तो भैया हर कोई इससे अब दूर नहीं रह, दूर नहीं है। Binance जैसी नंबर वन एक्सचेंज ने भी 20 दिन के कॉइन को लिस्ट कर दिया, ठीक है। And the name of the token and Twitter address will be released tomorrow, यानी आज जो है इनका कौन सा मीम कॉइन है उसकी डिटेल्स आ जाएंगी और जैसी डिटेल्स आएंगी हम टेलीग्राम पे शेयर करेंगे, ठीक है। तो सी डी फाइव फंड भी यहाँ पे 12 मई को अपना खुद का मीम कॉइन लॉन्च करने वाला है और वो मीम कॉइन का क्या नाम होगा, क्या होगा, सब कुछ आज पता चल जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। किसी भी क्रिप्टो में पैसा डाल रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।